Hello friends, welcome back to my channel. Hope you all are fine and keeping well. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Gujhiya Dahi Vada, और इस वीडियो में मैंने सभी टिप्स और ट्रिक्स भी बताया है जिससे आपका dahi bada बहुत ही सॉफ्ट, क्रीमी और टेस्टी बनेगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। बट बिफोर स्टार्टिंग, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल रंग के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस तरह से इजी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Dahi bada बनाने के लिए हम लेंगे एक कप उड़द की दाल और एक बोल में डालेंगे और इसमें अब हम पानी डालेंगे और पानी डालकर इसे अच्छे से तीन से चार बार धो लेंगे ताकि इसकी जो गंदगी है वो निकल जाए। और धोने के बाद इसमें हम अच्छे से पूरा पानी डाल देंगे और चार घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। अब तीन से चार घंटे के बाद ये देखिए दाल अच्छे से भीग चुका है। अब इसे हमें पीसना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सर जार और दाल को पानी से निकालकर मिक्सर जार में डालेंगे और पानी से हम अच्छे से पूरा छान कर निकाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप पानी। बहुत ज़्यादा पानी डालकर हमें नहीं पीसना है, नहीं तो बैटर बहुत गीला हो जाएगा और इसे पीस लेंगे। और ये मैंने दाल को पीसकर एक पेस्ट बना लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए इस तरह से होनी चाहिए, बहुत पतला नहीं होनी चाहिए, नहीं तो वड़ा बनाने में दिक्कत होगा। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं और बोल में निकालने के बाद इसे हम एक ही डायरेक्शन में स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमें पाँच मिनट तक के लिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेना है। वैसे तो जब हम मिक्सी में इसे पीसते हैं तो ये मिक्स हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी हमें स्पून से इस तरह से मिक्स कर लेना है पाँच मिनट तक के लिए ताकि ये और भी फ्लफ़ी हो जाए और इससे वड़ा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। और अब इसे हम चेक कर लेते हैं। इसके लिए एक बोल लेंगे और इसमें डालेंगे पानी। हमें ठंडा पानी ही इसमें डालना है। और अब इसमें थोड़ा सा बैटर डालकर चेक कर लेते हैं।
और बैटर डालते ही अगर ये ऊपर ही फ्लोट करने लगे तो इसका मतलब हमारा बैटर बहुत ही अच्छा बना है। और ये देखिए, ये मैंने जो बैटर इसमें पानी में डाला है ये ऊपर ही फ्लोट कर रहा है, इसका मतलब कि ये बैटर बहुत ही अच्छा रेडी हुआ है।
इसलिए मिक्सी में के बाद भी बैटर को एक ही डायरेक्शन में स्पून से अच्छे से पाँच मिनट तक के लिए फेंट लें।
आज हम बना रहे हैं गुजिया दही बड़ा, तो इसके लिए हम फिलिंग बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है तीन बड़े चम्मच हरी धनिया पत्ती, जिसे मैंने धोकर अच्छे से चॉप कर लिया है। और इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच किशमिश और साथ ही इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच चिरौंजी। और अब इसके साथ ही इसमें जाएगा एक बड़ा चम्मच चीनी। और अब हम डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। और नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो ये हमारी फिलिंग रेडी हो गई। तो अब हमारी फिलिंग भी रेडी है और वड़ा के लिए बैटर भी रेडी है। तो चलिए अब हम सबसे पहले गुजिया वड़ा बना लेते हैं। इसके लिए हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। और अब हम गुजिया वड़ा बनाने के लिए कोई सांचे का यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर एक प्लास्टिक की शीट लेंगे और हाथ पे रखेंगे और प्लास्टिक की शीट के ऊपर अच्छे से हम पानी लगा देंगे ताकि हम बैटर अच्छे से फैला सकें। और एक बड़ा चम्मच बैटर इसके ऊपर रखेंगे, प्लास्टिक के शीट के ऊपर हम बैटर रखेंगे और हाथ में फिर से पानी लगाकर इसे अच्छे से गोल फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है, नहीं तो जो फिलिंग है वो निकल जाएगा। थोड़ा सा हमें मोटा ही रखना है। और अब हम आधी छोटी चम्मच फिलिंग लेंगे और इसके सेंटर में रखेंगे, बीच में रखेंगे और दोनों हाथों से पकड़कर इस तरह से हम फोल्ड कर देंगे। और ये देखिए कितना अच्छा गुजिया का शेप आ गया। अब हम फिर हाथ में पानी लगा लेंगे और इसे अच्छे से साइड से अगर थोड़ा भी खुला रह गया हो तो उसे बंद कर देंगे। और फिर पानी लगाने के बाद हम इसे दूसरे हाथ पर ले लेंगे और प्लास्टिक की शीट हटा देंगे इस तरह से। और इसे अब गर्म तेल में हम डालकर तल लेंगे। पानी लगे रहने के कारण गुजिया को तेल में डालने में बहुत इजी होता है, क्योंकि वो स्लिप करके फिसल कर फिर वो तेल में चला जाता है। इसलिए जब भी आप बैटर को फैलाएं तो हाथ में पानी ज़रूर लगा लें और शीट पर भी पानी लगाकर ही बैटर को फैलाएं। और हाथों में पानी इसलिए भी लगा लेना चाहिए कि ताकि बैटर हाथ में चिपके नहीं और बनाने में हमें इजी हो। और ये देखिए कितना ईज़िली गुजिया का शेप बन जाता है।
इसी तरह से हम बाकी सारे गुजिया भी बनाकर गर्म तेल में डाल देंगे और एक साइड से गोल्डन ब्राउन होने पर इसे हम दूसरे साइड पलट देंगे। बहुत ज़्यादा लाल भी हमें नहीं करना है, सिर्फ लाइट गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। और अब ये हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं। और इसी तरह से हम सारे गुजिए को तलकर निकाल लेंगे। और ये देखिए, एक कप उड़द की दाल में मेरी इतनी गुजिया बनकर रेडी हो गई हैं। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसे कैसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं इसकी वीडियो मेरे चैनल पे पहले से ही अपलोडेड है। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए। अब एक बोल लेंगे और उसमें डालेंगे गुनगुना पानी और इसके साथ ही इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक। यहाँ पर मैंने दो बड़े कप पानी डाला है। दाल को पीसने के बाद उसमें मैंने नमक नहीं डाला है, क्योंकि नमक डालने से बैटर थोड़ा गीला हो जाता है, जिससे जिससे गुजिया वड़ा अच्छे से नहीं बन पाता है। इसलिए मैंने यहाँ पानी में नमक डाला है। और जब हम इसमें गुजिया को डालकर डिप करेंगे तो ये पानी, नमक वाला पानी गुजिया में एब्जॉर्ब हो जाएगा और गुजिया वड़ा काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाता है।
अब जितना ज़रूरत हो उतना गुजिया हम इसमें डिप करेंगे। यहाँ पर मैं अभी पाँच से छः गुजिया वड़ा को इसमें पानी में डिप करेंगे और हाथ से थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये अच्छे से पूरा भीग जाए पानी में।
और इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही पानी में डिप रहने देंगे। अब हमारा गुजिया वड़ा तो रेडी हो गया है, लेकिन दही के बगैर गुजिया दही वड़ा अधूरा है। तो चलिए अब हम दही प्रिपेयर कर लेते हैं। इसके लिए हम लेंगे एक किलो दही और दही को अब हमें छान लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है, बोल के ऊपर स्ट्रेनर रखा है, छन्नी रखा है और इसमें दही को हम छान लेंगे। दही को छान इसलिए छानते हैं ताकि इसका टेक्सचर बहुत स्मूथ हो जाए। और इस तरह से हम पूरा दही इसमें छान कर रेडी कर लेंगे।
अब ये पूरा दही मैंने छान लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप फ्रेश क्रीम। ये दूध के ऊपर जो मलाई जम जाती है वही क्रीम है। इसमें हम छन्नी में ही डाल देंगे और इसे भी हम दही के साथ छान लेंगे। दही इस तरह से थोड़ा सा क्रीम ऐड कर देने से इसका टेक्सचर बहुत ही स्मूथ और क्रीमी हो जाता है और खाने में भी ये बहुत अच्छा लगता है। और dahi bada में दही अच्छा ना हो तो मज़ा नहीं आता। और इस ये देखिए अब हमारा दही छन गया है और बिल्कुल ही क्रीमी दही रेडी हुआ है। इसका टेक्सचर काफ़ी स्मूथ है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी तीन बड़े चम्मच। यहाँ पर अब मैं इसमें तीन बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी ऐड कर दूंगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपको दही मीठी ना पसंद हो तो आप ना भी डाल सकते हैं। तो अब ये वड़ा में डालने के लिए स्वीट क्रीमी दही रेडी है। आप चाहें तो इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। ये दही ऐसे भी खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें आप चाहें तो फ्रूट्स डालकर भी खा सकते हैं। और अब हम dahi bada के लिए मसाला रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए हम एक तवा गरम करेंगे और फिर तवे के ऊपर डालेंगे चार छोटे चम्मच जीरा और इसे अच्छे से हम भून लेंगे। जीरा का जब तक रंग चेंज हो जाए तब तक हमें भून लेना। और ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, ये हल्का लाल सा दिख रहा है। अब हम इसे हटा लेंगे और इसके बाद हम यहाँ सूखी लाल मिर्च को भूनेंगे। यहाँ पर मैंने छः से सात सूखी लाल मिर्च लिया है और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे ताकि ये क्रिस्प हो जाए। अब हमारा लाल मिर्च भी भुन चुका है, इसे भी हम हटा लेंगे। और एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें भुना हुआ जीरा और मिर्च इसमें डाल देंगे, सूखी लाल मिर्च इसमें डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे तीन छोटे चम्मच काला नमक और फिर इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच सफ़ेद नमक और इसके साथ ही इसमें डालेंगे तीन छोटे चम्मच चाट मसाला पाउडर। और इन सबको हम अच्छे से पीसकर एक फाइन पाउडर बना लेंगे।
और ये देखिए, ये मैंने पीस कर इसका फाइन पाउडर बना लिया है। इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं। अब ये हमारा dahi bada का मसाला रेडी है। अब मैंने जो वड़े को पानी में भिगो कर रखा था उसमें उसे हम निकालेंगे और एक हाथ पर रखकर दूसरे हाथ से हल्के से हम प्रेस कर देंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। और इसी तरह से सारे वड़े को निकालकर हम एक बोल में रख लेंगे। वड़ा को पानी में भिगोने से इसका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल जाता है और इसका कलर भी चेंज हो जाता है। ये देखिए, ये देखने में कितना सफ़ेद लग रहा है और ऑयल बिल्कुल भी नहीं रहता। अब इसके ऊपर हम डालेंगे स्वीट क्रीमी दही। dahi bada तो सॉफ्ट हमारा बना ही है और इसके ऊपर ये स्वीट क्रीमी दही, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और dahi bada में अगर थिक दही हो, क्रीमी दही हो और सॉफ्ट वड़ा, तो खाने का मज़ा ही दुगना हो जाता है। और इस तरह से पूरा हम दही डाल देंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे तैयार किया हुआ dahi bada मसाला और ये dahi bada मसाला इसके ऊपर हम डाल देते हैं। इस मसाले को आप स्टोर करके रख भी सकते हैं। और इसके ऊपर थोड़ा सा डालेंगे इमली की मीठी चटनी और ये अब मीठी चटनी इसके ऊपर डाल दिए। थोड़ा सा चटनी हम और डाल देते हैं और फिर इसके ऊपर डालेंगे हरी धनिए की चटनी। और चटनी डालने के बाद अब हम फाइनली dahi bada को गार्निश करेंगे कुछ अनार के दाने से। और ये अनार के दाने भी इसके ऊपर हम डाल दिए। और अब ये हमारा रेडी हो गया Gujhiya Dahi bada. और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप ऐसे तो खा ही सकते हैं, अगर ठंडा ठंडा खाइए तो ये और भी मज़ेदार लगता है। आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी अच्छी लगी तो शेयर और लाइक करना ना भूलिएगा। और वीडियो के नीचे बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए ताकि आपको इस तरह से इजी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलती हूँ फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye and keep cooking.